मंडियों में आ रही नई फसल के गेहूं की शुरुआती आवक की क्वालिटी को लेकर इशू हो रहा है, सवाल खड़े हो रहे हैं। कई मंडियों में हल्की क्वालिटी को लेकर सवाल खड़े किए जा रहे हैं। गेहूं जो बिकने पहुंचा है उसकी क्वालिटी बेमौसम बरसात की वजह से प्रभावित हुई है। हालांकि प्रमुख गेहूं उत्पादक राज्यों में फसल की कटाई अब शुरू होने जा रही है और संभावना है कि नई फसल आने पर क्वालिटी भी बेहतर होने लगेगी। उधर सरकार ने मध्य प्रदेश में गेहूं खरीद के नियमों में ढील दी। आपको ध्यान होगा पिछले हफ्ते money central में हमने बताया था कि सरकार ऐसा कर सकती है कि गेहूं के खरीद नियमों में कुछ ढील दे ताकि किसानों को उनकी फसल का सही भाव मिल सके। इस साल सरकार ने किसानों से 341 लाख टन गेहूं खरीद का लक्ष्य निर्धारित किया है। इसमें ज़्यादातर खरीद पंजाब, मध्य प्रदेश, हरियाणा और उत्तर प्रदेश से होगी। गेहूं की बात चल ही रही थी, इस बीच आईएमडी ने आज मौसम विभाग ने आ, आ, अपनी चेतावनी जारी की, बात कही और ये कहा कि elñiño का खतरा बढ़ सकता है मानसून के सेकंड हाफ में, इसकी चेतावनी दी है। सर, क्या क्या कहा आईएमडी ने?
मौसम विभाग से जिस तरीके की संभावनाएं थी थी उस तरीके के आकलन आने लगे हैं और ये आकलन काफ़ी महत्वपूर्ण है भारत की अर्थव्यवस्था के लिए, महंगाई की दृष्टि से और लोगों के जीवन के लिए, और इन्हें गहराई से समझना ज़रूरी है। पहले तो ये कि जो बेमौसम बारिश हुई फसल की कटाई के दौरान, उसके कारण जो 80 परसेंट गेहूँ अभी जो मंडियों में पहुँचा है वो ख़राब है और भीगा हुआ है। आपको याद होगा कि सरकार ने गेहूँ की खरीद के नियमों में उदार उदारता बरती थी और ये कहा था कि मॉइस्चर कॉन्टेंट बढ़ने के बाद भी कुछ गेहूँ खरीदा जा सकता है, पर अभी जो गेहूँ पहुँच रहा है वो पानी में बुरी तरह भीगा हुआ है और इसे लेकर एफसीआई की दुविधा ये है कि इस गेहूं का इस्तेमाल कैसे किया जाए, इसे रखा कैसे जाए। बांटने के लायक तो नहीं होगा क्योंकि भीगे हुए गेहूं को संभालना मुश्किल होगा। <clears throat> दूसरी तरफ मौसम विभाग ने दो महत्वपूर्ण चेतावनियां दी और दोनों चेतावनियां भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए के लिए इस साल की सबसे बड़ी चुनौती है। इनके इन्हीं पर रिजर्व बैंक की पॉलिसी निर्भर करेगी, इन्हीं पर आने वाले समय में बाजार में मांग और शेयर बाजारों में तेजी निर्भर करेगी। पहली चीज़ तो ये कि मौसम विभाग ने यह कहा शुभम कि इस साल भारत में गर्मियां पिछले सालों की तुलना में काफ़ी ज़्यादा भीषण और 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 ऊंचे तापमान वाली हो सकती हैं। मौसम विभाग का कहना था कि भारत में अप्रैल से जून के बीच में, जो कि गर्मियों का मौसम है, आमतौर पर जो पर जो सामान्य तापमान रहता है उससे ज़्यादा ऊंची तापमान तापमान रहेगा। इसे और करीब से समझें, मौसम विभाग ने कहा कि बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, गुजरात, पंजाब और हरियाणा में जो हीट वेव के दिन हैं, जो लू चलने के या भयानक गर्मी के दिन हैं, वो सामान्य से ज़्यादा होंगे। यानी इन महीनों में यहाँ बेहद गर्मी पड़ेगी और जो लू चलने वाले दिन हैं उनकी संख्या ज़्यादा होगी। आमतौर पर जब हीट वेव कब डिक्लेयर करता है मौसम विभाग, जब आ, मैदानी इलाकों में तापमान 40 डिग्री से ऊपर पहुंच जाता है, यानी अंदाज लगाएं कि इतने सारे राज्यों में अधिकांश समय तापमान 40 डिग्री से ऊपर रहेगा। कोस्टल इलाकों के लिए ये आ, ये सैंतीस डिग्री का आंकड़ा है। सैंतीस डिग्री से ऊपर अगर तापमान पहुंचता है तो मौसम विभाग के हिसाब से उसे हीट वेव माना जाता है और पहाड़ी इलाकों में अगर तापमान 30 डिग्री से ऊपर जाता है तो उसे हीट वेव माना जाता है। और ये करीब करीब साढ़े चार परसेंट का डिपार्चर होता है नॉर्मल टेम्परेचर से इस सीज़न में। तो भयानक गर्मी के लिए अप्रैल मई जून में तैयार हो जाइए। ये पहली बड़ी चेतावनी आ गई है जिसकी संभावना हमें पहले से दिखाई दे रही थी। आ, सबसे ज़्यादा असर इस दौरान जो हीट वेव डेज का है वो भारत के सेंट्रल ईस्ट और नॉर्थ वेस्ट हिस्सों पर पड़ेगा। यही फसल के लिए लिहाज से महत्वपूर्ण है। दूसरी चीज़ जिसका डर था, जिसकी चिंता थी, वो बात अब साबित होती जा रही है। मौसम विभाग ने अपनी आ, कल जारी किए गए आकलन में कहा कि ला निना, जो कि elñiño का बिल्कुल उल्टा है, ला निना में तापमान कम होता है, elñiño में तापमान बढ़ता है, ला निना का असर अब फरवरी तक आते आते पूरी तरह ख़त्म हो चुका है और अब ये पूरा साल गहरे ला निनो के असर के साथ, elñiño के असर के साथ और तापमान बढ़ने का साल है। इसके हिसाब से आईएमडी ने यह कहा है कि अगले एक महीने से यानी मार्च और अप्रैल से elñiño का असर हमें मौसम पर दिखाई देना शुरू हो जाएगा, जिसके असर का एक हिस्सा हमें बढ़ते हुए टेम्परेचर के तौर पर नजर आएगा। अब जो मानसून का दूसरा हिस्सा है, यानी मानसून का जो जुलाई अगस्त सितंबर वाला हिस्सा है, वहाँ आकर elñiño असर करेगा। यानी मानसून जब सबसे संवेदनशील स्थिति में होता है, आपको याद होगा कि मानसून उसी समय इस भारत के प्रमुख अनाज उत्पादक क्षेत्रों में, में बादलों की बारिश होती है और उस समय elñiño का असर होगा। यह माना जा रहा है कि देश के बड़े हिस्से में इसका असर हो सकता है। स्पष्ट रूप से मौसम विभाग ने खुलकर ये नहीं कहा है कि सूखे जैसी स्थिति होगी, लेकिन elñiño के पुराने इतिहास से बताते हैं कि जब इसने असर किया है तो देश के अधिकांश हिस्सों में, में कम बारिश का बारिश का और कुछ हिस्सों में सूखे का सामना करना पड़ा है। तो यानी दोनों चर्चाएं जो इस साल जनवरी से शुरू हुई थी, गर्मियाँ सामान्य से ज़्यादा होने वाली और elñiño के असर की, ये दोनों चर्चाएं अब आईएमडी के, भारत के मौसम विभाग के दृष्टि दृष्टि से पुष्ट होकर सामने आ रही हैं। इसके अलावा मौसम विभाग ने एक और बात कही चलते चलते, जिसका असर हमें फिलहाल फसल पर दिखाई दे रहा है। मार्च में भारत में अप्रत्याशित रूप से सबसे ज़्यादा पानी बरसा है अभी तक के हाल हाल के दिनों में, और मौसम विभाग ने जो आंकड़ा जारी किया है उस हिसाब से करीब 60 लोगों की तो आ, की बारिश, हेल स्टॉर्म और रेन्स में भारत में डेथ हुई है और 500 से ज़्यादा लाइव स्टॉक मारे गए। और मार्च का महीना, मार्च के महीने में आमतौर पर इतनी बारिश की अपेक्षा मौसम विभाग की तरफ से नहीं की जाती है।